Good morning students, how are you बेटा? आई होप आप स्वस्थ होंगे। आज का हमारा जो लेसन होगा सेकंड, यूरोप में समाजवाद व रूसी क्रांति। बेटा इससे पहले हमने लेसन फर्स्ट फ्रांसीसी क्रांति के ऊपर जो है चर्चा की थी। तो बेटा आज जो हमारा लेसन यूरोप में समाजवाद व रूसी क्रांति के ऊपर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि फ्रांसीसी क्रांति के बाद यूरोप में जो फैलते जा रहे क्या अपने अधिकारों के प्रति अनेक जो है विचार जो है पढ़ने को मिलेंगे, जैसे समानता, स्वतंत्रता। लोगों ने अपने अधिकारों के प्रति मांग उठानी शुरू की। फ्रांसीसी क्रांति ने सामाजिक संरचना के क्षेत्र में आमूल परिवर्तन देखने को मिले। जैसा कि आपने पिछले अध्याय में पढ़ा था, अठारहवीं सदी में जो फ्रांस है वो तीन एस्टेटों में बटा हुआ था। तीन एस्टेट कौन-कौन से थे बेटा? प्रथम एस्टेट में पादरी, द्वितीय एस्टेट में कुलीन, तृतीय एस्टेट में किसान। कुलीन वर्ग को प्राय अभिजात वर्ग कहा गया। और बेटा हम देखते हैं फ्रांस में कुल जनसंख्या का अधिकतर हिस्सा किसान तबके का था, किसान वर्ग का था, जबकि कम जनसंख्या प्रथम दो एस्टेट की थी, पादरी और कुलीन की। तो समाज की आर्थिक और सामाजिक सत्ता किसके हाथ में थी? कुलीन वर्ग और चर्च के नियंत्रण में थी बेटा। कुलीन वर्ग और चर्च के नियंत्रण में थी। लेकिन सत्रह सौ नवासी की क्रांति के पश्चात काफ़ी बदलाव देखने को मिले। यूरोप और एशिया सहित दुनिया के बहुत से हिस्सों में अधिकारों के प्रति जो है मांग उठाई गई। सामाजिक सत्ता पर किसका नियंत्रण हो, इसके ऊपर काफ़ी जो है पक्ष विपक्ष किया गया। भारत में भी राजा राम मोहन राय और ड्रेजियो ने फ्रांसीसी क्रांति के महत्व का उल्लेख भी किया और भी बहुत सारे लोग क्रांति के पश्चात यूरोप की स्थिति के ऊपर काफ़ी जो है पक्ष विपक्ष करने लगे। आगे चलकर क्या देखने को मिला बेटा, अनेक घटनाओं ने भी इन विचारों को एक नया रूप प्रदान किया जिसमें सक्रिय भूमिका निभाई। लेकिन यूरोप में भी सभी लोग समाज में परिवर्तन के पक्षधर नहीं थे बेटा। इस सवाल पर सबकी अलग-अलग राय थी बेटा।
मतलब अलग अलग लोगों की अलग अलग विचारधारा थी बेटा। उन्हीं विचारधारा के ऊपर हम इस अध्याय में पढ़ेंगे। विचारधारा जैसे कि कुछ उदारवादी थी तो कुछ रूढ़िवादी थी तो कुछ रेडिकलवादी थी। क्या बताया मैंने? कुछ विचारधारा उदारवादी थी तो कुछ रेडिकलवादी, जिसको आमूल परिवर्तनवादी भी कहा गया है, और कुछ रूढ़िवादी थी। तो इन शब्दों का क्या मतलब था? राजनीति की इन धाराओं में क्या फ़र्क थे? कौन कौन सी ऐसी बातें थी जो समान थी? यहाँ हमें ध्यान रखना होगा कि इन शब्दों का अर्थ हर काल में या प्रवेश में एक जैसा नहीं था बेटा, अंतर देखने को मिलता है। इस अध्याय में हम 19वीं शताब्दी की उन महत्वपूर्ण राजनीतिक परंपराओं के बारे में जो है अध्ययन करेंगे, जिन्होंने परिवर्तन के संदर्भ में क्या असर डाला। इसके बाद हम एक ऐसी ऐतिहासिक घटना पर भी ध्यान केंद्रित करेंगे जिससे समाज में रेडिकल पुनर्गठन का एक गंभीर प्रयास किया गया। समाज में रेडिकल पुनर्गठन का एक गंभीर प्रयास किया गया तो रूस में हुई क्रांति का फलस्वरूप समाज बीसवीं सदी के स्वरूप तय करने वाले सबसे महत्वपूर्ण शक्तिशाली विचारों की श्रृंखला का ये एक हिस्सा बन गया। तो बेटा सबसे पहला टॉपिक हम लेते हैं, जो समाज में अलग अलग विचारधारा उत्पन्न हुई, उन विचारधारा के ऊपर ही हम आज बात करेंगे। कौन सी विचारधारा बेटा? उदारवादी, रेडिकलवादी, रूढ़िवादी। देखो बेटा, समाज परिवर्तन के समर्थकों में एक समूह क्या उदारवादी का था। मतलब हम देखते हैं उस दौरान कई विचारधारा सामने आई और उन अलग अलग विचारधारा ने अलग अलग जो है अपनी विचारधारा पेश की। तो उन विचारधारा में से एक समूह किसका था बेटा? उदारवादियों का था। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये बनता है बेटा, उदारवादियों के क्या विचारधारा थी? उदारवादियों की क्या विचारधारा थी? मतलब समाज के प्रति उदारवादी क्या चाहते थे? उदारवादी एक ऐसा राष्ट्र चाहते थे जिसमें सभी धर्मों को बराबरी दर्जा मिले, बराबर समझा जाए। जैसे कि हमारे भारतीय संविधान की अगर हम बात करें, भारतीय संविधान में भी क्या धर्मनिरपेक्षता की नीति को अपनाया गया है, जिसमें सभी धर्मों को बराबर समझा गया है। और इसका वर्णन किसमें किया गया बेटा? आर्टिकल 25 से 28 में वर्णन किया गया है भारतीय संविधान में। तो ऐसे ही उदारवादी लोगों ने भी ये विचारधारा पेश की कि भी एक ऐसा समाज होना चाहिए जिसमें सभी धर्मों के जो है लोग क्या हों, बराबर हों या सभी धर्मों को समान समझा जाए। शायद आप जानते होंगे कि उस समय यूरोप के देशों में प्राय किसी भी एक धर्म को ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता था, सभी धर्मों को क्या समान समझा जाता था। ब्रिटेन की सरकार चर्च ऑफ इंग्लैंड का समर्थन करती थी, ऑस्ट्रिया, स्पेन कैथोलिक चर्च के समर्थक थे। तो उदारवादी समूह वंश आधारित शासकों की अनियंत्रित सत्ता के भी विरोधी थी। अब देखो बेटा, ये सभी विचारधारा आ रही है, नोट करते चलना। पहला हमने ये बताया, उदारवादी एक ऐसा राष्ट्र चाहते थे जिसमें सभी धर्मों को बराबर समझा जाए, फर्स्ट स्टेप। सेकंड बात, इस उदारवादियों ने क्या कहा, उदारवादी समूह ऐसे वंश आधारित शासकों की अनियंत्रित सत्ता के विरोधी थे। वे सरकार के समक्ष व्यक्ति मात्र के अधिकारों की रक्षा के पक्षधर थे। दूसरा स्टेप, उनका कहना था कि सरकार को किसी के अधिकार का हनन करने या उन्हें छीनने का अधिकार नहीं होना चाहिए। यह समूह प्रतिनिधित्व पर आधारित एक ऐसे निर्वाचित सरकार के पक्ष में में थे जो शासकों और अफसरों के प्रभाव से मुक्त हो। मतलब उदारवादियों ने कहा कि भी ऐसी सरकार होनी चाहिए जिसमें किसी के अधिकारों का हनन न हो। और उन्होंने ये कहा ऐसी सरकार जो प्रतिनिधित्व पर आधारित हो और एक ऐसी निर्वाचित सरकार जिसके पक्ष में था जो शासकों और अफसरों के नियंत्रण प्रभाव से मतलब मुक्त होना चाहिए, स्वतंत्र होनी चाहिए, ऐसी सरकार गठित करने के ये पक्षधर थे। इसके बाद सुप्रशिक्षित न्यायपालिका द्वारा स्थापित किए गए नए कानून के अनुसार शासन कार्य चलाए, पर यह समूह लोकतंत्रवादी नहीं था। नोट करना बेटा, यह समूह मतलब उदारवादी लोग लोकतंत्रवादी नहीं था। ये लोग सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार यानी सभी नागरिक को वोट डालने के अधिकार देने के पक्ष में भी नहीं थे। मतलब सभी को, मतलब नागरिकों को वोट डालने के पक्ष घर में नहीं थे। वो केवल उनका मानना था कि केवल वोट डालने का अधिकार किसको मिलना चाहिए, संपत्तिधारियों को ही मिलना चाहिए।
तो यहाँ पर क्या आई बेटा, क्वेश्चन ये बना लेंगे, उदारवादी लोगों की विचारधारा बताओ, मतलब उदारवादी लोगों की क्या मायने थे, ठीक है, ये क्वेश्चन बनेगा जिसमें हमने क्या बताया बेटा, रिपीट अगेन, एक बार मैं फिर बता देता हूँ। पहला फर्स्ट क्या, जिसमें सभी धर्मों को बराबर समान जगह मिले, समान दर्जा मिले, सभी धर्मों को बराबर दर्जा दिया जाना चाहिए। दूसरा स्टेप, उनका मानना था कि सरकार को किसी भी, किसी के अधिकारों का हनन नहीं करना चाहिए, उनके नहीं छीन, उनके अधिकार नहीं छीनने चाहिए। वो ऐसी सरकार के जो है समर्थन करती थी, पक्षधर थी, जो शासकों और अफसरों के प्रभाव से मुक्त हो और सुप्रशिक्षित न्यायपालिका द्वारा स्थापित किए गए कानून के अनुसार शासन चलाए। और यह समूह लोकतंत्रवादी नहीं था, ये लोग सार्वभौमिक वैश्विक अधिकार यानी सभी को नागरिक को वोट डालने के पक्षधर में नहीं थे। वो तो केवल ये मानते थे कि वे केवल संपत्ति धारी जो हैं उन्हीं को वोट डालने का अधिकार मिलना चाहिए। क्लियर बेटा? तो समझ में आ गया होगा उदारवादी की विचारधारा। अब जो हम नेक्स्ट लेंगे किसके बारे में, रेडिकल समूह के बारे में। तो बेटा अब हम रेडिकल विचारधारा के ऊपर बात करते हैं। रेडिकल समूह के लोग जिसको क्या कहा जाता है बेटा, जैसे मैंने आपको बताया परिवर्तनवादी, रेडिकल मतलब परिवर्तनवादी। रेडिकल समूह के लोग ऐसी सरकार के पक्ष में थे जो देश के आबादी के बहुमत के समर्थन पर आधारित हो। नोट करना पहला स्टेप क्या बताया, रेडिकल समूह के लोग ऐसी सरकार के पक्षधर में थे जो देश की आबादी के बहुमत के समर्थन पर आधारित हो, मतलब जिसको बहुमत प्राप्त होता है वही सरकार का गठन करे। ऐसी सरकार के पक्षधर में रेडिकलवादी या अमूल परिवर्तनवादी थे। इनमें से बहुत सारे लोग महिला मताधिकार आंदोलन के भी समर्थक थे। दूसरा स्टेप, इनमें से अधिकतर लोग क्या महिलाओं को भी वोट डालने का अधिकार मिलना चाहिए, इसके पक्षधर थे। उदारवादियों के विपरीत ये लोग बड़े जमींदारों और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त किसी भी तरह के जो विशेष विशेष अधिकार के खिलाफ थे। जैसे कि हम देखते हैं पहले बेटा फ्रांसीसी समाज में देखने को मिलता था क्या, पादरी, कुलीन, इनको जन्म से संबंधित विशेष अधिकार प्राप्त थे। तो इसलिए रेडिकलवादी लोगों ने कहा कि भी उद्योगपति, संपन्न लोग, जमींदार, इनको किसी प्रकार के जो विशेष अधिकार नहीं मिलने चाहिए, उनके खिलाफ में थे।
ये निजी संपत्ति के भी विरोधी थे, मतलब निजी संपत्ति के पक्षधर नहीं थे बेटा, मतलब निजी संपत्ति के विरोधी थे, लेकिन केवल कुछ लोगों के पास संपत्ति के संकेंद्रण का विरोध जो है जरूर करते थे। तो ये क्या थी बेटा? रेडिकल या अमूल परिवर्तनवादी की विचारधारा, राइट। अब हम जो है रेडिकल और जो है रूढ़िवादी विचारधारा के जो है बीच अंतर को भी जानेंगे और रेडिकल विचारधारा की बात भी करेंगे, सॉरी रूढ़िवादी की विचारधारा के बारे में। देखो बेटा, रूढ़िवादी जो विचारधारा थी एक प्रकार से अंधविश्वासी विचारधारा थी। रूढ़िवादी तबका रेडिकल और उदारवादी, जो हम देखते हैं, पहले हमने उदारवादी विचारधारा बताई और फिर रेडिकलवादी। उदारवादी और रेडिकल जो विचारधारा है उन दोनों के क्या खिलाफ थी? कौन? रूढ़िवादी विचारधारा। मगर फ्रांसीसी क्रांति के बाद तो रूढ़िवादी भी बदलाव की ज़रूरत को स्वीकार करने लगी। जैसे कि हम देखते हैं पिछले अध्याय में हमने जाना था फ्रांसीसी क्रांति में कि जो लोगों का भारी शोषण होता था उस शोषण से लोग परेशान हो चुके थे, तो इसलिए रूढ़िवादी लोगों की भी विचारधारा बदले, वो भी फ्रांसीसी क्रांति के पश्चात मतलब बदलाव के पक्षधर बने। ठीक है, पुराने समय में यानी 18वीं सदी में रूढ़िवादी आमतौर पर परिवर्तन के विचार का विरोध करते थे। मतलब जो रूढ़िवादी का मानना था कि भाई परिवर्तन नहीं होना चाहिए, क्या परिवर्तन नहीं होना चाहिए, परिवर्तन की विचारधारा का विरोध करते थे कौन? रूढ़िवादी लोग। लेकिन उन्नीसवीं सदी तक आते आते वे भी मानने लगे थे, क्योंकि उन्होंने हालात देखी बेटा, स्थिति देखी। फ्रांस क्रांति के दौरान जो है जो बड़े लोगों के द्वारा उनका जो शोषण होता था उस शोषण से परेशान होकर वे भी जो है परिवर्तन की विचारधारा का करने लगे। तो परिवर्तन के विचारों का जो है विरोध तो करते थे, लेकिन उन्नीसवीं सदी के आते आते वो भी ये मानने लगे कि परिवर्तन होना चाहिए। लेकिन परिवर्तन कैसे होने चाहिए? धीरे धीरे। मतलब परिवर्तन होना तो चाहिए, लेकिन परिवर्तन क्या होना चाहिए? धीरे धीरे। उनका मानना था, रूढ़िवादी लोगों का क्या मानना था, भाई परिवर्तन हो लेकिन अतीत का सम्मान किया जाए। परिवर्तन हो लेकिन अतीत का सम्मान हो, अतीत को पूरी तरह से नष्ट किया जाना नहीं चाहिए, अतीत को पूरी तरह से ठुकराया नहीं जाना चाहिए, अतीत का क्या होना चाहिए? सम्मान होना चाहिए। मतलब बदलाव की जो प्रक्रिया है वो क्या होनी चाहिए? धीमी होनी चाहिए। तो ये किसके विचार चल रहे हैं बेटा? रूढ़िवादी विचारधारा के। क्वेश्चन पहला हमने उदारवादी विचारधारा के ऊपर बात की, दूसरा रेडिकलवादी या अमूल परिवर्तनवादी के ऊपर बात की, अब तीसरा जो क्वेश्चन हम जो ले रहे हैं, तीसरा टॉपिक, वो रूढ़िवादी विचारधारा के ऊपर बात कर रहे हैं। तो रूढ़िवादी आप लिखेंगे, रूढ़िवादी, रेडिकल और उदारवादी दोनों के खिलाफ थी, मगर फ्रांसीसी क्रांति के बाद रूढ़िवादी भी जो है ये समझने लगी थी कि बदलाव होना चाहिए। उनका मानना था कि अठारहवीं सदी तक आते आते मतलब पुराने समय में यानी अठारहवीं सदी के आमतौर पर परिवर्तन के विचार की जो है ऊपर विरोध किया उन्होंने, लेकिन उन्नीसवीं सदी तक आते आते क्या मतलब परिवर्तन होने चाहिए, वो भी ये बात मानने लगे थे। और उन्होंने कहा परिवर्तन हो लेकिन अतीत का सम्मान हो, और अतीत को पूरी तरह से ठुकराया नहीं जाना चाहिए। परिवर्तन हो लेकिन बदलाव किस प्रकार से, धीमी गति से होना चाहिए। परिवर्तन किस वजह से, धीमी गति से होने चाहिए। फ्रांसीसी क्रांति के बाद हुई जो राजनीतिक उथल पुथल के दौरान सामाजिक परिवर्तन पर केंद्रित इन विविध विचारधाराओं के बीच काफ़ी टकराव हुए। तो उन्नीसवीं सदी की क्रांति और राष्ट्रीय कायांतरण की विभिन्न कोशिशें ने इन जो सभी राजनीतिक धाराओं की सीमाओं और संभावनाओं को स्पष्ट कर दिया। तो यहाँ पर बेटा हमने जो है उदारवादी, रूढ़िवादी, रेडिकलवादी विचारधारा के ऊपर आपको बताया। रूढ़िवादी विचारधारा के ऊपर मैं आपको ये भी बता दूँ, लोगों की सोच छोटी थी बेटा, अंधविश्वासी धारणा थी। उनका यहाँ तक कि मानना चाहिए, माना गया क्या कि जो महिलाओं को जो है पढ़ने के पक्ष में नहीं थी, वो लड़कियों के जो है पढ़ाने के पक्ष में नहीं थी। उनका मानना था कि लड़कियाँ जितनी जल्दी मतलब जो है जितनी पढ़ेगी वो जल्दी विधवा होगी, इस प्रकार की उनकी सोच थी। लड़कियाँ जो है जितनी जो है पढ़ेगी वो अधिक बिगड़ेगी, ठीक है। तो इस प्रकार की जो है उनकी छोटी धारणाएँ थी, छोटी सोच थी रूढ़िवादी लोगों की। तो ये भी धारणा देखने को मिली है। अब जो है हम नेक्स्ट जो है बात करते हैं औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन की। देखो बेटा, जो औद्योगिक समाज है और सामाजिक परिवर्तन, ये माना गया है कि औद्योगिक नई तकनीकी जो कि राजनीतिक रुझान एक नए युग का द्योतक थे। यह दौर गहन सामाजिक व आर्थिक बदलाव का देख बदलाव का था। यह ऐसा समय था जब नए शहर बस रहे थे, नए नए औद्योगिक क्षेत्र विकसित हो रहे थे। क्योंकि बेटा औद्योगिक क्रांति की शुरुआत कब हुई? अठारहवीं सदी में। कहाँ से मानी जाती है बेटा? इंग्लैंड से।
औद्योगिक क्रांति की शुरुआत कहाँ से मानी जाती है? इंग्लैंड से मानी जाती है। तो औद्योगिक नए नए औद्योगिक क्षेत्र विकसित हो रहे थे इस औद्योगिकरण की क्रांति की वजह से। रेलवे का काफ़ी विस्तार हो रहा था और औद्योगिक क्रांति संपन्न हो चुकी थी। मतलब नए नए उद्योग स्थापित हो गए थे, बाज़ार का विस्तार हो गया था, रेलवे काफ़ी विस्तार कर चुका था, औद्योगिक क्षेत्र का काफ़ी विकसित हो गए थे। क्यों? जब बेटा स्वाभाविक है भाई नई नई तकनीकी नई नई मशीनों का आविष्कार हुआ तो उद्योग स्थापित हुए। उद्योग स्थापित हुए तो अधिकतर लोग गाँव से जो है शहरों में पलायन करने लगे। वहाँ पर जो है अधिक बस्तियाँ स्थापित हो गई। अनेक जो है हम देखते हैं औद्योगिकरण का विस्तार देखने को मिलता है। और औद्योगिकरण का विस्तार हुआ तो लोगों के मजदूरों के आवागमन के लिए रेलवे का विस्तार हुआ। ठीक है, तो ये काफ़ी परिवर्तन देखने को मिले। औद्योगिकरण ने औरतों और आदमियों और बच्चों सबको कारखानों में ला दिया। मैंने अभी बताया ना बेटा, मतलब औद्योगिकरण के कारण नए नए जो कारखाने उद्योग स्थापित होने लगे और नए नए उद्योग कारखाने स्थापित होने से जो है महिला है, बच्चे हैं, ये सभी गाँव से शहरों की तरफ रुख करने लगे रोजगार की दृष्टि के लिए। काम के घंटे यानी लंबी होती थी। मतलब औद्योगिकरण से हम ये देखते हैं कि भारी शोषण किसका, मजदूर तबके का, उनसे अधिक घंटे काम करवाते थे, मजदूरी कम दी जाती थी, वेतन कम दिया जाता था। औद्योगिक वस्तुओं की मांग में काफ़ी जो है गिरावट आ गई थी। बेरोजगारी की समस्या अधिक देखने को मिली और उन जो है बेरोजगार लोगों से आधे घंटे काम करवाते थे और वेतन कम दिया जाता था। ऐसी स्थिति यहाँ पर देखने को मिली। किस दौरान बेटा? औद्योगिकरण के युग के दौरान काफ़ी समाज में इस प्रकार से स्थिति देखने को मिलती है। इस औद्योगिकरण के कारण से काफ़ी हम देखते हैं कि लोगों का भारी शोषण देखने को मिलता है। जैसे कि हम देखते हैं औद्योगिकरण के माध्यम से काफ़ी जो है मजदूरों का भारी शोषण देखने को मिलता है और बेरोजगारी अधिक देखने को मिलती है। अधिकतर जो है शहर तेज़ी से बसते या फैलते जा रहे थे। क्यों? क्योंकि हम देखते हैं औद्योगिकरण की वजह से अनेक उद्योग स्थापित हुए और उद्योग व कारखानों के इर्द गिर्द अनेक बस्तियाँ स्थापित होने लगी और इस प्रकार से शहर तेज़ी से विकसित होने लगे। इसलिए आवास और साफ सफाई का काम भी मुश्किल होता था, क्योंकि हम देखते हैं बेटा जब कारखाने और उद्योग अधिक स्थापित हो गए तो लोगों का जो रुख किसकी तरफ है, मतलब गाँव से शहरों की तरफ रुख होने लगा और वहाँ पर शहरों में भारी भीड़ जय देखने को मिली, जिससे आवास जैसी समस्या भी देखने को मिली और आवास में साफ़ सफाई का इंतज़ाम ऐसा नहीं देखने को मिला। और उदारवादी और रेडिकल दोनों ही इन समस्याओं को जो है हल खोजने की कोशिश में लगे हुए थे। तो ऐसे हालात देखने को मिले। लगभग सभी उद्योग व्यक्तिगत स्वामित्व में थे। बहुत सारे रेडिकल और उदारवादी के पास भी काफ़ी संपत्ति थी और उनके यहाँ बहुत सारे लोग नौकरी करते थे। उन्होंने व्यापार या औद्योगिक व्यवसायों के ज़रिए धन दौलत इकट्ठा करना शुरू कर दिया। इसलिए वे चाहते थे कि इस तरह के प्रयासों को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जाए। उन्हें लगता था कि अगर मजदूर स्वस्थ हों और नागरिक पढ़े लिखे हों तो इस व्यवस्था का भरपूर लाभ लिया जा सकता है। ये लोग जन्मजात मिलने वाले विशेष अधिकारों के विरुद्ध थे। जैसे हमने उदारवादी लोगों के बारे में बता, बताया, उदारवादी जो है जन्म से संबंधित जो लोगों को विशेष अधिकार प्राप्त थे उनके विरोध में थे। जैसे पादरी वर्ग को, कुलीन वर्ग को जन्म से संबंधित विशेष अधिकार प्राप्त थे तो उनको समाप्त करने के पक्षधर थे। व्यक्तिगत प्रयास और श्रम उद्यमशीलता में उनका गहरा विश्वास था। उनकी मान्यता था कि यदि हर एक को व्यक्तिगत स्वतंत्रता दी जाए तो गरीबों को रोजगार मिले और जिनके पास पूंजी है उनके बिना रोटी सॉरी रोक टोक काम करने का मौका दिया जाए। मतलब उदारवादी मतलब गरीब तबके को जो है स्वतंत्रता देने के पक्षधर में थे और जन्म से संबंधित जो विशेष अधिकार है उसको समाप्त करने के पक्षधर थे। इसके इसी कारण उन्नीसवीं सदी के शुरुआती दशकों में समाज परिवर्तन के इच्छुक बहुत सारे कामकाजी स्त्री पुरुष उदारवादी और रेडिकल समूह व पार्टियों के इर्द गिर्द ही गोलबंद हो गए, क्योंकि उदारवादी लोग जो हैं गरीब तबके का विकास करना चाहते थे। गरीब लोगों को जो है अधिक से अधिक जो है हम देखते हैं अधिकार मिले, काफ़ी परिवर्तन चाहते थे, उनको छूट मिले, जन्म से संबंधित विशेष अधिकार वो समाप्त हो और व्यक्तिगत प्रयास के आधार पर श्रम और उद्यमशीलता में उनका गहरा विश्वास था। उनकी मान्यता थी कि यदि हर एक व्यक्ति को व्यक्तिगत स्वतंत्रता दी जाए तो गरीब गरीबों को रोज़गार मिले और उनके पास पूंजी हो, इस प्रकार से वो जो है बातों के पक्षधर थे। तो यहाँ पर हमने क्या बताया, औद्योगिकरण से क्या हालात देखने को मिले, ठीक है। औद्योगिकरण से जो है लोगों का भारी शोषण देखने को मिला, क्योंकि बेटा उद्योग स्थापित होने से अत्यधिक लोग जो है गांव से जो है शहरों में जो गए उनको से अधिक घंटे काम करवाया जाता था और वेतन कम दिया जाता था। तो ये औद्योगिकरण के प्रभाव के ऊपर हमने यहाँ पर बताया, ठीक है बेटा। तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से हमने जो क्वेश्चन आपको समझाए, I hope आपके समझ में आ गए होंगे। इन जो है विचारधारा से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं वो आप लिखेंगे और लर्न करेंगे। Okay, nice talking to you बेटा, thank you.